पुअर सिग्नल आ रहे हैं। हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे। और आप हरियाणा पुलिस वाले बच्चों के लिए एक बेहतरीन शुरुआत आरडब्ल्यूए पे होने जा रही है। बहुत सारे बच्चे हरियाणा के बहुत सारे एग्ज़ाम्स के लिए आरडब्ल्यूए को देखना चाहते हैं, और आरडब्ल्यूए पर अभी बहुत ज़्यादा चीज़ें हरियाणा वाले बच्चों के लिए नहीं आ पाई हैं, ये मैं मा-, मानता हूँ। मान लीजिए दिल्ली पुलिस है, एसएससी जीडी है, इसमें तो हरियाणा का बच्चा आरडब्ल्यूए से पढ़ता ही है, लेकिन क्या हरियाणा पुलिस जैसे बड़े Exam में जहाँ इतनी अच्छी वैकेंसीज आई हैं और एक नियमित अंतराल पे कई बार निकलती रहती हैं हरियाणा में, ये अच्छी बात है। 6000 एक बड़ा नंबर है हरियाणा के अंदर, तो भाई <clears throat> इसके लिए अब आरडब्ल्यूए को कुछ ना कुछ करना ही था, क्योंकि बच्चों की बहुत सारी डिमांड आ रही थी कि सर आरडब्ल्यूए हमारी हरियाणा पुलिस वैकेंसीज पर क्यों ध्यान नहीं देता। तो अब आपकी ये शिकायत बिल्कुल दूर हो जाएगी और एक बहुत अच्छी फैकल्टी के साथ ये दूर होगी, क्योंकि आपकी वो सारी शिकायतें दूर होंगी जो आप ये चाहते हो कि सर हरियाणा पुलिस में अगर आरडब्ल्यूए आ जाएगा तो क्रांति आ जाएगी, क्योंकि वो बहुत सस्ती फीस में वो दे पाता है, दे पाता है क्वालिटी एजुकेशन। तो बच्चों आपके <clears throat> जो मैं टीचर्स के नाम दिखाऊंगा तो वो भी बहुत शानदार दिखेंगे। और बाद में एक हरियाणा जीके वाली बहुत टेंशन थी बच्चों को कि, अ, आरडब्ल्यूए पे बाकी सब सब्जेक्ट ठीक हैं, लेकिन हरियाणा जीके या एनिमल हस्बेंड्री इन सब सब्जेक्ट को कौन कराएगा? तो क्या आरडब्ल्यूए पे कोई करा सकता है क्या? नहीं, हमने हरियाणा के एक बहुत बेहतरीन टीचर जोड़े हैं हरियाणा जीके के लिए ही, तो जिनको मेरे ख्याल से आप सब लोग जानते हैं। तो अभी मैं बाद में उनका नाम भी बताऊंगा। तो अभी बच्चे पहले जान लेते हैं कि ये 6000 पदों के लिए आपको क्या एज, क्या योग्यता, कौन लोग भर सकते हैं, अदर स्टेट का क्या रोल है, तो क्या अदर स्टेट वाले भर पाएंगे? जी हाँ, इस बात का ही जवाब पहली बार पहले ही दे देता हूँ कि अदर स्टेट का कोई भी बच्चा हरियाणा पुलिस में फॉर्म भर पाएगा, जनरल में काउंट होगा, लेकिन शर्त यह है कि उसने CET भी कर रखा हो। <clears throat> अगर उसने CET नहीं कर रखा है तो वो फॉर्म भर ही नहीं पाएगा, चाहे वो हरियाणा का हो चाहे वो बाहर का हो। तो ये भर्तियां जो आई हैं ये CET पास करने वाले बच्चों के लिए ही आई हैं। अब CET क्या है? ये कॉमन Eligibility टेस्ट जो हरियाणा करवाता है इसको। तो भाई ये चूंकि कोई भर्ती नहीं है, ये तो जस्ट क्वालिफाइंग एक टेस्ट होता है कि इसमें जो बैठे हैं उसमें इतने मार्क्स लाओगे तो हरियाणा पुलिस का ये Exam दे पाओगे। तो अब इसको कौन दे अदर स्टेट वाला? तो अदर स्टेट शायद अब इस वजह से बहुत सारे स्टेट्स में अब ये चीज़ें चल गई है, यूपी में भी पैट है, राजस्थान में CET है। तो अब इन वजह से चलने की वजह से अदर स्टेट वाले बच्चे वैसे ही बहुत कम फॉर्म भर पाया करेंगे। तो ये एक मतलब दूसरे स्टेट को निकालने का एक इनडायरेक्ट वे बना दिया है अब अपने अपने स्टेट्स में। चलिए <clears throat> अब अगर हम देखें कि इसके फॉर्म वगैरह क्या आ चुके हैं हरियाणा पुलिस के? जी हाँ, फॉर्म बिल्कुल आ चुके हैं बच्चों हरियाणा पुलिस के। और अब आप फॉर्म कितने तारीख से कितने वजह से कैसे भर सकते हैं तो वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूं भैया 20 फरवरी से फॉर्म आपके भरे जाएंगे और 21 मार्च लास्ट डेट होगी फॉर्म भरने की। अभी जस्ट नोटिफिकेशन आया है, फॉर्म 20 फरवरी से भरने शुरू हो जाएंगे बच्चों। और सबसे अच्छी बात है कि कोई भी आपको फॉर्म भरने की फीस नहीं देनी। क्या ऐसा भी होता है? हरियाणा में हुआ है। तो भैया जो CET में आपने फीस दी थी वही यहां काम कर रही है। तो क्योंकि ये कह रहे हैं कि हम तो CET में आपसे ले चुके। अब अगर ये भर्तियों की बात करूं तो आप सबको मालूम है कि भैया 6000 पोस्ट के लिए हल्ला मच रहा है। और श्रेणीवार रिक्ति विवरण अगर आप देखेंगे तो वो भी, अगर मैं महिला पुरुषों की बात करूं तो 5000 पुरुष वाले हैं और 1000 महिलाओं के पद हैं, ये फिक्स कर दिया है। चलिए अच्छी बात है भाई। तो इसका मतलब महिलाओं की कट ऑफ अलग लगेगी, पुरुषों की कट ऑफ अलग लगेगी। चलो अच्छी बात है। नेक्स्ट, ये जो एज में छूट वूट की बात कर लेता हूं तो आप देखिए एज की छूट का कॉलम भी दे रखा है, यानी कितने से कितने की एज। जो जनरली एज होती है वो 18 से 25 साल होती है, ये आप सबको मालूम है। लेकिन ये भी कब मांगी गई है? 1 फरवरी को मांगी गई है। तो 1 फरवरी को 18 से 25। लेकिन आपको पता होगा कि इस बार 3 साल की छूट मुख्यमंत्री जी खट्टर साहब पहले ही अनाउंस कर चुके हैं, तो वो 3 साल की छूट भी यहां मिलेगी, अर्थात 18 से 28 हो गई। किसके लिए? जनरल के लिए। अब यहां पे अच्छी बात यह है, अपने यूपी में या सेंट्रल की एसएससी जीडी वगैरह भर्तियों में तो नहीं है, पर यहां पे अच्छी बात यह है, चाहे तो कोई ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, यानी वहां उस ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को भी छूट मिलती है 5 साल की। कोई बीसी कैटेगरी, ओबीसी जिसको हम यूपी में बोलते हैं, तो यहां बीसी बोलते हैं, बैकवर्ड क्लास, या एससी कैटेगरी या एसटी कैटेगरी, इनमें है तो 5 साल की और छूट आपको मिल जाती है एज में। ठीक है, तो ये भी क्लियर हो गया। 1 फरवरी 2024 को ये एज आपकी होनी चाहिए। आगे अगर मैं बात करूं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बच्चों यहां पर दिखाया हुआ है कि भैया 12वीं पास चलेगा और CET आपने भर लिया होगा। जिनको कलर विजन है वो तैयारी मत करना इसकी। कलर विजन में अब आपको रेड पे जो मैंने इससे लिखा है दिखाई नहीं दे रही होगी लाइन, ग्रीन से लिख दिया मैंने, रेड से, रेड पे, हालांकि चमक नहीं रहोगी, ग्रीन सी। तो भैया जिनको नहीं दिख रही है समझ लो कलर विजन है, आप तैयारी मत करना इसकी। तो ट्वेल्थ पास प्लस CET दोनों चीजें अगर आपके पास हैं तो आप ये फॉर्म सिर्फ तभी भर पाएंगे। तो ट्वेल्थ पास तो सभी होते हैं, CET अदर स्टेट का रास्ता लगभग बंद हो चुका है, क्योंकि CET हरियाणा के बिना भर्ती के कोई नहीं देने जाएगा, भर्ती है तो देने जाएंगे। यूपी का बच्चा क्यों इंटरेस्ट लेगा, या मान लीजिए राजस्थान का बच्चा क्यों इंटरेस्ट लेगा अगर उसके थ्रू कोई भर्ती नहीं पता है कि आएगी नहीं आएगी, कब आएगी, कैसे आएगी, तो नहीं लेता है इंटरेस्ट। ठीक है, चलो तो अच्छी बात होती अगर वो CET पास कर लिए होते तो। तो the candidate must have twelfth pass, यही बातें यहाँ लिख रही है। और भैया किसी भी बोर्ड इंस्टीट्यूशन से पास कर रखी हो। एक बात और एक कंडीशन और भी जबरदस्त दे रखी है कि आपकी जो दसवीं है वो हिंदी या संस्कृत, कोई सा एक विषय आप पे दस दसवीं में हिंदी या संस्कृत में से कोई सा एक विषय होना जरूरी है आपकी मार्कशीट में। आपको कोई एक्स्ट्रा वेटेज नहीं दिया जाएगा आपकी हायर एजुकेशन के लिए। मतलब अगर आप बीएससी हैं, आप एमएससी हैं, आप बीएड हैं, इनके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेगा, चाहे आप कुछ भी क्यों ना हो। तो भैया सत्ताईस इक्कीस हजार सात सौ ये सैलरी है बेसिक। अब इसको अगर इस पे सारे एच आर ए और डी ए वगैरह मिला करके ये सैलरी बन जाएगी पैंतीस के आसपास। अब तो कहीं की भी किसी भी पुलिस की पैंतीस हजार से सैलरी कम नहीं है बच्चों। नेक्स्ट अब अगर अगर बात करता हूं आगे तो ये क्या है, ये पूरा सिलेक्शन का प्रोसेस है। सबसे पहले तो आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट या हम कहेंगे पीईटी फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट, ये होता है मापतोल प्लस दौड़, दोनों चीजों को इसको मिला के कहते हैं पीईटी और पीएमटी। ये क्वालिफाइंग है, इसके कोई नंबर नहीं मिलेंगे, चाहे आपकी कितनी भी हाइट हो, चाहे आप दौड़ कितनी भी जल्दी मार लें, कोई मार्क्स नहीं है। रिटर्न Exam होगा फिजिकल के बाद, रिटर्न Exam बाद में है, इस बार बाद में, हर बार ये पहले होता था, इस बार चेंज किया है नियमावली में, तो रिटर्न Exam बाद में है और रिटर्न Exam ऑफलाइन है, ये भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है और लास्ट में मेडिकल है। तो स्टेप तो मेनली जो है वो दो ही है, फिजिकल और Exam. तो फिजिकल ऐसा है कि उसको ज्यादातर बच्चे कर लेते हैं हरियाणा के, क्योंकि हरियाणा की कदकाठी भी अच्छी होती है, बच्चे हाइट वाइट भी यहाँ ठीक ठाक होती है। और भैया यहाँ इस फिजिकल को जो जिस हिसाब का फिजिकल है उस हिसाब से तो हरियाणा का बहुत ज़्यादातर बच्चे उस फिजिकल को मार देंगे। अभी मैं दिखाऊंगा किस हिसाब का वो फिजिकल जो ऐसे कह रहा हूँ। तो बच्चे पहले तो आप हाइट देख लो कि हरियाणा के लोग वैसे भी लंबे होते हैं, तो यहाँ हाइट भी एक सत्तर ये जो दिल्ली पुलिस में चाहिए। और रिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस हो, ओबीसी हो या एससी हो, एसटी हो, सबको एक सौ अड़सठ ही चाहिए। अदर स्टेट के हो तो आप जनरल में ही आओगे, एक सत्तर ही चाहिए। अब एक अट्ठावन, यहाँ दिल्ली पुलिस में लड़कियों के साथ अन्याय है, मतलब दिल्ली पुलिस में एक सत्तावन चाहिए, यहाँ एक सौ अट्ठावन है, वहां से एक ज्यादा। और रिजर्व कैटेगरी एक छप्पन, ये अच्छी बात है अगर आप बीसी, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस या रिजर्व कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस भी आता है तो आपकी एक सौ छप्पन हाइट भी चल जाएगी। और भैया यहाँ जो चेस्ट है वो तिरासी से सतासी चाहिए और यहाँ इक्यासी से पिचासी चाहिए रिजर्व कैटेगरी का। दिल्ली पुलिस में इक्यासी से पिचासी ही चाहिए। तो मैं कंपेयर इसलिए कर रहा हूँ कि ज़्यादातर बच्चे हरियाणा के दिल्ली पुलिस के बारे में जानते हैं, इसलिए मैं कंपैरिजन भी दिल्ली पुलिस से कर रहा हूं, वरना नहीं करता। चलो अब आगे बात कर लेता हूं कि मेल ढाई किलोमीटर दौड़ है तो 12 मिनट में, ये बहुत आसान है दिल्ली पुलिस के मुकाबले। आप सोचो वहां 6 मिनट में 1600 है तो 12 मिनट में तो 3200 होती। हालांकि जब ज़्यादा लंबी दूरी होती है तो उतनी स्पीड से नहीं दौड़ा जा सकता, मैं मानता हूँ दस डबल नहीं होता, पर यह है भी बहुत आसान। देखो आप इसका उल्टा करिए कि भाई जो पाँच किलोमीटर है एसएससी जीडी में पच्चीस मिनट में, उस स्पीड से सिर्फ आपको बारह मिनट ही दौड़ना है, जिससे वो पच्चीस मिनट तक दौड़ते हैं। बारह मिनट तो तेज भी दौड़ सकते हैं हम। तो मतलब ये दौड़ बहुत आसान है, जीडी के मुकाबले तो बहुत ही आसान है। फीमेल की एक किलोमीटर छह मिनट में इजीली लग जाती है, एक्स सर्विसमैन भी एक किलोमीटर पांच मिनट में करेंगे। चलो आगे अगर बात करूं तो एग्जामिनेशन की, तो फिजिकल के बारे में बात होगी। अब एग्जामिनेशन की बात करें तो भैया ओएमआर बेस्ड Exam होगा, ये बिल्कुल क्लियर आप बांध लें, और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। एक अच्छी चीज और आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं कि भैया क्या है, एक और नई चीज चीज देखिए, सौ क्वेश्चन भले ही होंगे और एक क्वेश्चन जो है zero point nine four five का होगा, क्योंकि सौ क्वेश्चन चौरानवे पॉइंट पांच मार्क्स के हैं यहाँ पर। अजीब सी बात है ना, साढ़े चौरानवे नंबर दे रखे सौ क्वेश्चन के, तो एक क्वेश्चन इतने मार्क्स का हो जाता है जीरो पॉइंट नाइन फोर फाइव, यानी एक होने में इसमें कसर रहेगी थोड़ी सी। चौरानवे पैसे हैं ये, एक रुपया होने में कसर है ना थोड़ी सी, वो वाली बात है। तो भैया एक क्वेश्चन के लिए इतने मार्क्स मिलेंगे। और यहां पर यह है कि अगर कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो भी ओएमआर में भरना है। देखो एक अलग ही चीज है, ये CET में भी होता है इनके में कि भाई आपके CET में भी देखा होगा आपने कि जब आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो भी ओएमआर में गोला काला करोगे पांचवा, ये लिख रहा है a candidate has to fill one option compulsorily, एक ऑप्शन जरूर भरना है। आउट ऑफ फाइव ऑप्शन, पांच ऑप्शन मिलेंगे ओएमआर पे, पेपर में चार ही मिलेंगे, ओएमआर पे पांच। Extra five minute shall be given to mark fifth option.
पांच मिनट एक्स्ट्रा दे रहे हैं इसलिए आपको कि पांचवें ऑप्शन को जरूर भर देना। If candidate does not know the answer, अगर आप उस आंसर को नहीं जानते हो तो पांचवा ऑप्शन जब भी भर देना, ठीक है। चलो, तो total time allowed for the paper ये 105 मिनट है, ठीक है, इंक्लूडिंग द फाइव मिनट। तो भैया वैसे 100 मिनट देते पर अब हमें 105 मिनट दे रहे हैं, ये कह रहे हैं एक, एक क्वेश्चन के लिए हमने एक मिनट बनाया है हमने। तो ये है, in case a candidate does not mark any of five option, यानी आपको क्वेश्चन नहीं आता और आप छोड़ के आ जाते हो बाकी एग्जाम्स की तरह, क्योंकि बाकी एग्जाम्स में यही होता है, और आपने कोई सा भी ऑप्शन नहीं भरा तो फिर आपका ना इतना ही नंबर <clears throat> एक क्वेश्चन के लिए काट लिया जाएगा जितना मिलता। ओ तेरी, ये बहुत खतरनाक कंडीशन है। फिर नेगेटिव मार्किंग पूरे एक बाई एक बटे चार नहीं, एक बटे दो नहीं, एक बटे तीन नहीं, पूरी एक की, एक बटे एक की, इससे खतरनाक कुछ नहीं हो सकता, इसलिए भराना, ठीक है। चलिए, वरना दे जाओगे जमा में से भी। अब आगे बात कर देता हूं कि रिटन Exam पैटर्न क्या है। रिटन Exam बता ही दिया है, सौ क्वेश्चन है, चौरानवे पॉइंट पांच मार्क्स से एक सौ पांच मिनट मिल रहे हैं, इसलिए एक सौ पांच मिलते हैं। अब क्या क्या आएगा पेपर में, <clears throat> ईच क्वेश्चन के लिए ये नंबर लिख ही दिया है। General study, general science, current affairs, general reasoning, mental aptitude, numerical ability, agriculture, animal husbandry, basic knowledge of computer, English language और knowledge and other relevant field trades. कुछ छोड़ा है इनने? नहीं छोड़ा। चलो बात कर लेते हैं फिर। तो देखो बच्चों, ये क्या क्या आएगा यहां पर मैंने लिख दिया है। इसको अगर मैं बाइफरकेट करूं, हालांकि इस तरह से नहीं कर रखा आपके नोटिफिकेशन में, किस तरह से कर रखा वो भी दिखाऊंगा। फिलहाल आप इससे ही अंदाजा लगा सकते हो, प्रीवियस ईयर पेपर से मैं लेकर के आया हूं इसको, कि मैथ, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश अगर सबको मिला दूं तो तीस बत्तीस क्वेश्चन बन रहे हैं। किसी में आठ है, किसी से सात है। मैथ के सात आठ, रीजनिंग के सात आठ, हिंदी के सात आठ, इंग्लिश के सात आठ, ऐसे आप मान सकते हो। या इंग्लिश के पांच मान लिए, हिंदी के दस मान लिए, करीब करीब ऐसे कर लीजिए, ठीक है। तो ये कोई फिक्स नहीं है, पर ये ऐसे पूछे गए हैं पहले। अब मैं हरियाणा जीके के बताऊं, लिख रहा है एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट नोटिफिकेशन में पूछी जाएगी। सौ का ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, एटलीस्ट लिख दिया, इसका मतलब हमें आजादी है कि हम ज्यादा भी पूछ सकते हैं, कम से कम बीस तो जरूर पूछेंगे। तो भैया बीस की जगह पूछे कितने इनने, पच्चीस, और ये फिक्स नहीं है, पच्चीस की जगह तीस भी हो सकते हैं। अच्छा, क्योंकि एटलीस्ट ट्वेंटी है, ट्वेंटी भी रह सकते हैं।
तो इस तरीके से हमें यह मानना पड़ेगा। आईपीसी सीआरपीसी के क्वेश्चन हालांकि ये एसआई में आते हैं, इसमें नहीं आते, ठीक है। आगे एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये पांच छह क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों। अगर मैं कंप्यूटर की बात करूं तो ये लिख रहा है एटलीस्ट टेन परसेंट। अब ये एटलीस्ट टेन परसेंट होगा तो इसका मतलब कम से कम दस तो पक्के ही है, दस से ज्यादा भी हो सकते हैं। और पार्ट सिक्स में जनरल साइंस और जनरल नॉलेज जो पूरे इंडिया की नॉलेज है वो पच्चीस तीस मार्क्स की है, और ये भी पच्चीस, टोटल जो जीएस है वो पचास मार्क्स की है। अब पचास में से हरियाणा जी के कितने पूछ ले, कम से कम बीस जरूर होगा, ज्यादा से ज्यादा कितना भी हो सकता है। तो भैया इस तरीके से पूरा पेपर पूछा जाता है। ये साढ़े चौरानवे नंबर क्यों है, ऐसा कैसे बनाया पेपर भैया? क्योंकि ढाई नंबर इन्होंने, जिनके घर में कोई सरकारी नौकरी नहीं है, इस तरीके से कुछ नंबर मिलते हैं, वो आपको मालूम ही है हरियाणा वालों को। तीन मार्क्स आपके एनसीसी के, तो इन सबको जोड़ोगे तो टोटल हंड्रेड बन जाता है इस तरीके से। अब जो मैं आपसे कह रहा था कि भाई ये टेन परसेंट ये कहां से लिख दिया आपने, तो देखो लिखा हुआ है there shall be ten percent question relating to the basic knowledge of computer, at least ten, यानी कम से कम दस परसेंट, सौ में से दस परसेंट दस क्वेश्चन जरूर है, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। आगे देखो at least twenty percent question relating to the basic knowledge about Haryana, तो यानी हरियाणा जीके से कम से कम बीस तो जरूर होंगे, ज्यादा पिछली बार की तरह देख सकते हो पच्चीस क्वेश्चन हो सकते हैं, मेरे ख्याल से तीस से ज्यादा जाने भी नहीं चाहिए, बीस से कम कभी रहेंगे नहीं, ठीक है। The standard of the question shall be as expected of an educated person, पढ़े लिखों की तरह इतनी तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं आपकी एजुकेशन को। हैविंग पास्ड टेन प्लस टू, यानी बारहवीं आपने पास किया उस हिसाब से उस लेवल का तो हम पेपर बना के चलेंगे। और इन्होंने सबसे ज्यादा जो गड़बड़ पिछली बार की थी वो मैथ्स में की थी। मैथ्स में इलेवन ट्वेल्थ के क्वेश्चन पूछ डाले थे बहुत, भाई आठ सात तो क्वेश्चन ही आएंगे, तो बच्चों को करने लायक कुछ छोड़ा ही नहीं मैथ्स में पिछली बार। बहुत आलोचना भी हुई इस बात की, तो हो सकता है इस बार ऐसा ना हो। <clears throat> तो भैया ये for the post of constable ये पूरा इन्होंने समझाया है। अभी आप फॉर्म के टाइम पे आपको ये स्कैनिंग भी करनी पड़ेगी डॉक्यूमेंट्स की, जैसे टेंथ के आपके अपने डॉक्यूमेंट्स स्कैन करने हैं, जो भी आपके टेंथ के डॉक्यूमेंट्स हैं, एस सी, बी सी या B C B, E W S, इन सब का आपको अपना जो है वो सर्टिफिकेट भी स्कैन करना है। और भैया इसमें जो वेटेज के सोशल और इकोनॉमिक क्राइटेरिया में जो बच्चे आते हैं ढाई मार्क्स चाहते हैं, उनको ये अपना सर्टिफिकेट स्कैन करना पड़ेगा, फोटो भी स्कैन करना है, साइन भी स्कैन करने हैं। और ऐसी जो आपकी आपके मैं तो ग्रेजुएट हूँ, बीएससी हूँ, तो बीएससी के लिए आपको हायर एजुकेशन का सर्टिफिकेट भी स्कैन करना है। नहीं दिखाते हो बीएससी तो फिर बिल्कुल जरूरत नहीं है, बीएससी मानी तब जाएगी जब आप यहाँ दिखाओगे। वैसे आवश्यकता नहीं है, बारहवीं पास भी चलेगा, कितने भी परसेंटेज आपके क्यों ना आए हो।
हरियाणा बोनाफाइड रेजिडेंस सर्टिफिकेट भी आपको दिखाना पड़ेगा, कहीं आप अदर स्टेट से तो नहीं है, तो रेजिडेंस सर्टिफिकेट भी यहाँ लगाना पड़ेगा, ठीक है। और अपना <clears throat> या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है तो वो 2023-24 का चलेगा, याद रखना कि भैया ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट 2023-24 का कौन सा होगा, जो 31 मार्च से पहले पहले बना होगा इसी साल का, और 1 अप्रैल 2023 के बाद का बना हो, 31 मार्च 2024 से पहले का बना हो, इसको 23-24 बोलते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्लैरिटी आ गई कि ईडब्ल्यूएस कब का बना हुआ होना चाहिए। तो ये सारी चीजें मैंडेटरी है, इसलिए अब आप देख लीजिए बच्चे। आपको पहले मैं दिखा देता हूं, पूरा लक्ष्य बैच हम हरियाणा के लिए लेकर के आने वाले हैं। हरियाणा पुलिस के लिए पहली बार आरडब्ल्यू उतर रहा है हरियाणा में पुलिस की तैयारी कराने के लिए। तो हमारा एकमात्र लक्ष्य होता है कि आपका सिलेक्शन, इसलिए लक्ष्य बैच नाम दिया है। अगर आप आरडब्ल्यूए से जुड़ना चाहते हो और उससे पढ़ना चाहते हो तो इससे बेस्ट बैच आपको नहीं मिलेगा। इसका कारण है कि भाई देखिए, संदीप सर जो मैंने हरियाणा जीके के लिए जोड़े हैं, एचआर जीके, हरियाणा जीके के पढ़ाते हैं, एनिमल हस्बेंड्री वगैरह, उसमें सब कुछ कवर करेंगे। तो भाई और आपको पता है कंप्यूटर आपके शिवम सर जो दिल्ली पुलिस में छा गए थे, तो वो भी हैं, तो वो तो सब रहेगा ही। यहाँ हरियाणा जी के या कंप्यूटर जैसी कोई समस्या आरडब्ल्यू पर नहीं आनी है, क्योंकि बहुत एक्सपीरियंस टीम है। बा, बाकी तो संदीप सिवाच सर आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, जो भी हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहा है हरियाणा जी के, जरूर इनका नाम जरूर सुन रखा होगा। तो संदीप सिवाच सर को आप जानते हो तो, नहीं जानते हो तो अब जान जाएंगे भाई। इनका एक बेहतरीन अध्यापन शैली है, हरियाणा जीके को बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ाते हैं, सबसे ज़्यादा गहराई से पढ़ाने वाले टीचर के रूप में जाने जाते हैं संदीप सिवाच सर। <clears throat> एक बार इनसे पढ़ लिया तो मुझे नहीं लगता कि आपका फिर कोई क्वेश्चन छूटेगा। बाकी जज आप ही करेंगे, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, मैं बहुत ज़्यादा तारीफ अभी नहीं कर सकता। तो भाई मैं पूरी टीम आपके लिए लगाने वाला हूं इस बैच में, हर एक सब्जेक्ट चलेगा जो भी आपके Exam में आता है। बहुत सारे सब्जेक्ट आते हैं पर सब कुछ चलाएंगे और बहुत सस्ती फीस में, शायद कोई पूरे हरियाणा में इतनी सस्ती फीस में पूरे कंप्लीट बैच को इतनी बेहतरीन टीम के साथ नहीं दे पाएगा। संदीप सिवाच सर का अपना खुद का बैच अगर ये हरियाणा जीके का लाते हैं, ट्रिपल नाइन का लाते हैं, सिर्फ हरियाणा जीके का, आप खुद सोचो तो उस लेवल के टीचर हैं।
और इनको आपको ये कंबाइंड इस बैच के अंदर कंप्लीट लेक्चर्स मिल रहे होंगे सेवन डबल नाइन में। और ये सेवन डबल नाइन भी नहीं है जब तक आप डेमो ना देख लो। इनके डेमो शुरू हो रहे हैं उन्नीस, बीस और इक्कीस, यूट्यूब पर तीनों दिन ये क्लासेज चलेंगी। भाई H R twenty coupon code use कर लेना जब आप ये बैच खरीदो तो सात सौ निन्यानवे की जगह इस तारीख तक, इक्कीस तारीख तक ये बैच छह सौ चालीस में मिल जाएगा। जैसे ही coupon code Rojgar with Ankit app है, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इसको परचेज करोगे, H R twenty coupon code कैसे यूज करना अभी बता रहा हूँ, तो छह सौ चालीस रुपये में शो करने लगेगा तुरंत। सात सौ निन्यानवे में मिलेगा इक्कीस तारीख के बाद, इक्कीस फरवरी के बाद मेरे भी हाथ में नहीं होगा, फिर सेवन डबल नाइन ही इसका एक्चुअल प्राइस है। पहली बार हरियाणा में जा रहे हैं इसलिए शायद इतने सस्ते में इतने सारे सब्जेक्ट में दे पा रहा हूं। टीम आपको दिखाई दी है मैंने शकल, ठीक है, सबकी यही रहने वाली है। एक बार आप नोटिस भी कर लें, हर एक टीचर यही आपको मिलने वाला है। और आर डब्ल्यू ए पे आप भरोसा करते हैं तो उसकी टीम पे भी भरोसा करते ही हैं, इसलिए आर डब्ल्यू ए नाम आपने इतने ऊपर तक आज पहुंचाया है और भरोसा है, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट यहाँ समय से बहुत पहले पूरा भी किया जाएगा और फिर रिवीजन भी कराया जाता है। तो भैया पेड क्लास टिक करेंगे, यहाँ लक्ष्य बैच फ्रंट पे ही आ जाएगा हरियाणा पुलिस के लिए, इस पे क्लिक कर देना तो यहाँ इस तरह का वो खुलेगा। तो बाई now पे जब जाएंगे तो अप्लाई कूपन एच आर ट्वेंटी यहाँ लिख देना, अप्लाई कूपन पे क्लिक करके अप्लाई कर देना और ये सात सौ निन्यानवे की जगह छह सौ चालीस आ जाएगा। लेकिन ये इक्कीस फरवरी तक आएगा बस, उसके बाद नहीं आएगा। तो ये परचेज कब से कर सकते हैं? अभी से कर सकते हो, ठीक है। कब तक कर सकते हैं? जब तक आपका मन करे, Exam से पहले एक दिन पहले परचेज कर लेना, वो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपको अगर बिल्कुल शुरुआत से जुड़ना है, एकदम बेसिक से जुड़ना है, तो उन्नीस तारीख से क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, बीस से आपके फॉर्म आ रहे हैं, ठीक है। फॉर्म के साथ आपकी क्लास चल रही होगी बहुत ही अच्छे से, ठीक है बच्चों। तो ये जानकारी आप तक पहुंचानी थी। ओके, धन्यवाद, नमस्कार। फिर भी आपकी कोई कुछ भी अगर आपको कहना हो, कुछ भी सजेशन हो तो जरूर बताइएगा। हम अपने बैचेज में आपको मालूम ही है जो जो सुविधाएं देते हैं, हर एक क्लास लाइव मिलेगी, बाद में वो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी कितनी भी बार देख सकते हो। मॉक टेस्ट भी आपको हरियाणा जीके के आपको आर डब्ल्यू ऐप पे हर संडे मिलने लग जाएंगे। डाउट ग्रुप, जो भी बच्चे बैच को परचेज करेंगे एक डाउट ग्रुप बनाएंगे जो हर दिन दो मैसेज उसमें भेज सकते हैं। सारे टीचर्स आपके उसमें जुड़े हुए होंगे तो आपकी अनसुलझी समस्याओं को सुलझा देंगे। क्लास नोट्स पीडीएफ, हर क्लास की पीडीएफ आपको मिलेगी और टीचर आरडब्ल्यूए के आप जानते हो एक्सपीरियंस टीचर यहाँ होते हैं, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार।